हेलो दोस्तों, पीएम Modi देंगे Bihar में बाढ़ प्रभावित लोगों को 500 करोड़ रुपए। बाढ़ प्रभावित Bihar को प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने 500 करोड़ रुपए की मदद देने का ऐलान किया है। पीएम Modi ने बाढ़ प्रभावित Bihar की मदद करने का फैसला वहां के हालात को हेलीकॉप्टर से देखने के बाद किया। Modi के साथ नीतीश ने भी राज्य का दौरा किया था। प्रधानमंत्री ने नुकसान के आकलन के लिए तुरंत ही एक सेंट्रल टीम भेजने का भी आश्वासन दिया है। बाढ़ से प्रभावित सड़कों की मरम्मत के लिए सड़क एवं परिवहन मंत्रालय को उपयुक्त कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया गया है। बाढ़ से प्रभावित विद्युत इंफ्रास्ट्रक्चर की शीघ्र बहाली के लिए भी केंद्र राज्य सरकार की हर संभव मदद करेगा। प्रधानमंत्री राहत कोष से प्रत्येक मृतक के परिवार को दो लाख रुपए एवं गंभीर रूप से घायल व्यक्ति को पचास हजार रुपये की दर से सहायता दी जाएगी। राज्य के कई क्षेत्रों में अभी भी बाढ़ का पानी फैला हुआ है। पिछले 24 घंटे के दौरान बाढ़ की चपेट में आने से उनचालीस लोगों की मौत हो गई है, जिसमें बाढ़ से मरने वालों की संख्या बढ़कर 418 तक पहुंच गई है। Bihar में बाढ़ से 1.67 करोड़ से ज़्यादा की आबादी प्रभावित है। बाढ़ की चपेट में आने से मरने वालों की संख्या प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। अररिया में सबसे ज़्यादा सतासी लोगों की मौत हुई है, जबकि किशनगंज में 24, पूर्णिया में 9, कटिहार में 40, पूर्वी चंपारण में 32, पश्चिमी चंपारण में 36, दरभंगा में 26, मधुबनी में 28, सीतामढ़ी में 43, शिवहर में 4, सुपौल में 16, मधेपुर में 22, गोपालगंज में 20, सहरसा में 8, मुजफ्फरपुर में 7, समस्तीपुर में 2, खगड़िया और सारण में सात सात लोगों की मौत हुई है। सीवान के एक प्रखंड की चार पंचायतों की बाढ़ का पानी फैला हुआ है। यहाँ से किसी की मौत की सूचना नहीं है।
इस वक्त Bihar में बीजेपी के गठबंधन वाली सरकार है। पिछले दिनों ही नीतीश कुमार ने लालू प्रसाद यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल का साथ छोड़कर भारतीय जनता जनता पार्टी में गठबंधन किया था। बीजेपी के सुनील Modi Bihar के उप मुख्यमंत्री हैं। नीतीश की पार्टी जनता दल यूनाइटेड के शरद यादव इस गठबंधन के खिलाफ हैं। इस गठबंधन के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए लालू प्रसाद यादव ने 27 अगस्त को रैली भी रखी है, लेकिन बाढ़ की वजह से बिगड़ते हालात की वजह से कई नेताओं ने रैली न करने की हिदायत भी दी है। कांग्रेस और बसपा की तरफ से रैली में न जाने की बात कही जा चुकी है। अगर दोस्तों, अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।